तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे तो फाइनली अब इंतजार खत्म हो गया और आज मैं गोरकपुर मेट्रो पर लेटेस्ट और डिटेल्स वीडियो लेकर आ चुका हूँ वीडियो काफी मज़ेदार होने वाली है तो लीज वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हर बार की तरह आप से एक रिक्वेस्ट हैं अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो कर लीजिए इसी प्रकार की फ्यूचर में भी लेटेस्ट अपडेट देखते रहने के लिए तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस गोरखपुर मेट्रो परयोजना की देख रेख उत्तरप्रदेश मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन लिमिटेड द्वारा की जा रही है योजना के अनुसार दो मेट्रो लाइनों का निर्मान किया जाएगा और गोरखपुर में कुल 27 मेट्रो स्टेशन होंगे क्योंकि योगी आदित्यनाथ जी उत्तरप्रदेश सरकार ने 2017 में UPMRCL को परियोजना के समनवयक के रूप में नियुक्त किया। UPMRCL को हित धारकों को एक साथ लाकर चरण एक शुरू करने का काम सौपा गया था। Rail India Technical and Economic Service ने एक परियोजना रिपोर्ट तयार की जिसे मार्च 2019 में निगम को प्रस्तुत किया गया था। इसे अक्टूबर 2020 में राज्यमंत्री मंडल द्वारा अनुमोदित किया गया था। सार्वजनिक निवेश बोर्ड ने नवंबर 2021 में परियोजना के पहले चरण को मंजूरी दी थी। मगर अब फिलहाल अभी गोरखपुर में दो रूट पर मेट्रो चलाने जा रही है। गोरखपुर मेट्रो रूट की दो लाइने। इस कुछ प्रकार होंगी जिसमें से पहली लाइन श्याम नगर से सूबा बाजार तक होगा, तो वही दूसरी लाइन गुल रिहा से कचहरी चौराहा तक होगी। चलिए, अब एक नजर डालते हैं, इन लाइनों और इन दोनों रूटों पर पढ़ने वाले स्टेशनों की डिटेल्स ध्यान देंगे। चलिए, अब दूसरी लाइन की बात करते हैं, तो ये गुल रिहा से कचहरी चौराहा तक चलेगी, जिसमें कुल 11 स्टेशन शामिल होगे, इस मेट्रो लाइन की लंबाई 10.46 किलो मीटर है। आए उन विभिन स्टेशनों पर भी एक नजर डालें, जिन्हें यह मेट्रो लाइन कवर करेगी, गुल रिहा, बी आरडी मेडिकल कॉलेज, मुगला, खंजांची बाजार, बशारतपुर, अशोक नगर, विश्नु नगर, असुरन चौक, धर्मशाला, ये एक इंटरचें के लिए बता दूँ, गोरकपुर मेट्रो लाइन के पास संपत्ति में निवेश करना एक अच्छा निर्णय हो सकता है, ये विकास के लिए, एक उतकριष्ट अवसर और निवेश पर महत्वपूर्ण प्रतिफल प्रदान कर सकता है, गोरकपुर मेट्रो लाइन के पास संप के रूप में उभर रहा है। दूसरी लाइन पर बशारतपुर क्षेत्र के लिए एक मेट्रो स्टेशन होगा। इसके अलावा पहली लाइन पर आगामी शास्त्री नगर मेट्रो स्टेशन बशारतपुर से 4.2 किलो मीटर की दूरी पर स्थित है। यह एक शांति पूर्ण र प्रती जागरूक निवेशकों के लिए एक आदर्श विकल्प बनाती हैं। वहीं अगर दूसरी स्टेशन की बात करें तो सिविल लाइन्स स्टेशन गोरखपुर के मध्य में स्थित सिविल लाइन्स एक प्रमुख आवासियक शेत्र है जो मेट्रो लाइन से संस्थानों, अस्पतालों और वानिज्जिक केंद्रों से निकटता के लिए जाना जाता है। सिविल लाइन्स में संपत्ति की कीमतों में लगातार वृद्धी देखी गई है जिससे यह एक आकरशक निवेश विकल्प बन गया है। और अगर वहीं हम शाहपुर स्टेशन की बात करें तो यहां असुरन चौक मेट्रो स्टेशन के करीब स्थित शाहपुर एक तेजी से विकास शील क्षेत्र है जो आवासियें और व्यावसाइक संपत्तियों की पेशकश करता है। उक्त मेट्रो स्टेशन शाहपुर से लगभग 1.3 किलोमीटर की दूरी पर है। कॉलोनी अपने सुनियोजित बुनियादी धाचे, अच्छी कनेक्टिविटी और शैक्षनिक संस्थानों, अस्पतालों और शौपिंग सेंटरों से निकटता के लिए जानी जाती है। शाहपुर में संपत्ति की कीमतों में व्रिध्ध की प्रव्रिध्ति दिखाई गई ह जो निवेशकों को विकास क्षमता की तलाश में आकरशित कर रही है। और फिर वही अगला स्टेशन बेतियाहाता की बात करें, तो यहां गोरकपुर मेट्रो लाइन के करीब स्थित बेतियाहाता आवासिये और व्यावसाइक संपत्तियों के मिश्रण वाला एक हलचल भर इलाका है। यह हजारियापुर मेट्रो स्टेशन से 1.8 किलो मीटर से भी कम दूरी पर है। बेतियाहाता बाजार, शॉपिंग कॉम्पलेक्स और शैक्षनिक संस्थानों सहित कई सुविधाओं के साथ एक जीवन्त क्षेत्र है। अपने रणनीतिक स्थान के कारण बेतिय गोरकपुर मेट्रो लाइन के पास एक और इलाका है। दूसरी लाइन पर गोलघर मेट्रो स्टेशन से लगभग 2 किलो मीटर दूर निवेश की अनुकूल संभावनाएं प्रदान करता है। यह शहर के प्रमुख क्षेत्रों से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है, जो इ परटी में निवेश करने से लॉंग टर्म रिटर्न मिल सकता है। मेट्रो सेवा शुरू होने से गोरकपुर के आर्थिक और धांचागत विकास को गती मिलेगी। यह शहर के भीतर विभिनक शेत्रों के बीच संपर्क में सुधार करेगा। इसके जुड़ने से गोरकपु गोरकपुर मेट्रो का काम आपको दिसंबर 2023 तक देखने को मिलने लगेगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही उम्मीद करता हूँ। मेरे द्वारा दी गई जानकारी समझ आ गई होगी। अगर अभी भी आपके मन में कोई सवाल हैं तो आप कॉमेंट में जरूर जय हिंद, जय भारत!